राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। बंधुओं, आज मैं अपनी वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ 2024 में होली कब है, होलिका दहन का शुभ मुहूर्त कब होगा और होली कब खेली जाएगी। बंधुओं, इस बार होली की तारीख को लेकर लोगों में बहुत कंफ्यूजन है। कोई 24 मार्च की होली बता रहा है और कोई 25 मार्च को बता रहा है, परंतु हिंदू पंचांग के अनुसार सही तारीख क्या है मैं आपको बताने जा रही हूँ। बंधुओं, हर साल फागुन माह की पूर्णिमा तिथि को होलिका दहन होता है। अगले दिन चैत्र प्रतिपदा को रंगों वाली होली होती है, लेकिन इस बार होली की तारीख को लेकर बहुत कंफ्यूजन है। बंधुओं, होली की सही तारीख क्या है मैं आपको बताने जा रही हूँ। बंधुओं, हिंदू पंचांग के अनुसार फागुन पूर्णिमा तिथि 24 मार्च को सुबह नौ बजकर चौरानवे मिनट पर प्रारंभ होगी और 25 मार्च दोपहर को बारह बजकर उनतीस मिनट पर इसका समापन होगा। इसलिए होलिका दहन 24 मार्च दिन रविवार को होगा और रंगों वाली होली 25 मार्च को होगी। बंधुओं, इस साल होली के दिन साल का पहला चंद्र ग्रहण भी लगने वाला है। यह ग्रहण कन्या राशि में लगेगा। यह चंद्र ग्रहण सोमवार 25 मार्च को होली के दिन लगेगा। यह चंद्र ग्रहण सुबह दस बजकर चौबीस मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर एक मिनट तक रहेगा, यानी चंद्र ग्रहण की कुल अवधि चार घंटे छत्तीस मिनट की होगी। बंधुओं, होलिका दहन का मुहूर्त रात ग्यारह बजकर बारह मिनट से लेकर रात बारह बजकर सात मिनट तक रहने वाला है। होलिका दहन की पूजा विधि क्या है? फागुन पूर्णिमा पर होलिका दहन से पहले होलिका माई की विधिवत पूजा की जाती है। इस दिन सूर्योदय से पहले उठें, स्नान के बाद साफ सुथरे वस्त्र पहनें। शाम को होलिका दहन के स्थान पर पूजा की थाल लेकर जाएं। यहाँ पूरब या उत्तर दिशा की ओर मुख करके बैठें। सबसे पहले होलिका को उपले से बनी माला अर्पित करें। अब रोली, अक्षत, फल, फूल, माला, हल्दी, मूंग, गुड़, गुलाल, रंग, सतनाजा, गेहूं की बालियां, गन्ना और चना आदि चढ़ाएं। इसके बाद होलिका पर एक कलावा बांधते हुए पांच या सात बार परिक्रमा करें। अंत में जल चढ़ाकर होलिका माई से सुख संपन्नता की प्रार्थना करें।
शाम को होलिका दहन के समय अग्नि में चावल अर्पित करें। इसके अलावा नई फसल को भी चढ़ाया जाता है और भुना जाता है। भुने हुए अनाज को लोग घर लेकर आते हैं और प्रसाद के रूप में वितरित करते हैं। शास्त्रों में ऐसा करना बहुत ही शुभ बताया गया है। बंधुओं, यदि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। धन्यवाद।